हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त रोहित स्वागत करता हूँ एक और नए वीडियो में। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपका Facebook account हैक हो गया तो उसको आप कैसे रिकवर करेंगे और कैसे आप Facebook account को हैक होने से बचा सकते हैं, वो सारे स्टेप्स इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। भाई सच बोलूँ ना तो कुछ ही कर लो, जो हैकर होता है ना वो लगा ही लेंगे कैसे तैसे करके। मैंने सब कुछ ऑन कर रखा था, मेरे पास कोई Otp नहीं आया कल, और फिर भी मेरा अकाउंट हैक, हैक हो गया। मैं आपको दिखा देता हूँ, जो मेरे पास मेल आई, मैंने एक घंटे बाद देखा उसको। देखो भाई, ये था जो बंदा था, इसने मेरे क्या किया, ये खुद के नंबर ऐड कर लिए, ठीक है। एक मेल ये थी, मैंने क्या देखा नहीं उस टाइम पे। दूसरी मेल ये आई हुई है, इसने दो नंबर ऐड कर लिए, और तीसरा email आईडी भी चेंज कर दी। मेरी ये email आईडी थी, इसने ये लगा दी only M P X two thousand zero at the rate G M X dot com. तो भाई इसने सब कुछ मेरा चेंज कर दिया। अब जैसे मैं लॉगिन करने गया मेरे अकाउंट को, तो लॉगिन नहीं कर पा रहा मैं, वो password गलत बता रहा। जब मैं फॉरगेट पे किया तो वो भी मेरी email आईडी मैच नहीं खा रही। मेरा सर घूम गया, करूँ क्या, जबकि मैंने सब कुछ कर रखा था, उस पर टू स्टेप ऑथेंटिकेशन भी लगा रखा था, सब कुछ था। तो इससे बचने के लिए मैंने क्या किया, सबसे पहले गया गूगल पे रिकवर करने के लिए। मैं सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र खोला मैंने। तो याद रहे आपको उसी ब्राउज़र में, या तो लैपटॉप में अगर आपकी ऑन है या पीसी में ऑन है तो पीसी में जाएंगे, या मोबाइल में ऑन है आप उसी ऐप में या फिर उसी ब्राउज़र में, उसी डिवाइस में ही आप ये सारे स्टेप्स करें, अन्यथा आपका चांस बहुत कम है रिकवर होने का। तो मैंने किया कि Facebook account hacked, तो ये था hack and fake account Facebook help centre. जैसे मैंने इस पर किया क्लिक, आई थिंक, तो इस पर आपको नीचे आना है, तो इस वाले पे क्लिक करना है। I think my Facebook account was hack और someone is using without my permission. जैसे इस पर क्लिक करेंगे गेट स्टार्टेड, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। अब ये आगे पूछ रहा है कि someone else gain access to my account, someone else gain access to my friend account. तो इस पर करना है क्लिक कि भाई मेरे अकाउंट का ही एक्सेस ले लिया। आगे पूछेगा sorry to hear that your account has been hack, are you able to log in to that account. तो आपको बोलना है, अगर क्योंकि लॉगिन नहीं कर पा रहे आप, no I can't log in, ठीक है। उसके बाद में ये पूछेगा yes I can access the phone number और email एड्रेस। क्या आप फ़ोन नंबर और email एड्रेस उसमें लिंक है, तो आप बोलेंगे नहीं, कोई कोई एक्सेस नहीं है मेरे पास, क्योंकि उसने चेंज कर दिया। उसके बाद आपके पास ये यूआरएल आ जाएगा, ये मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा, आपको इस पर क्लिक करना है और इस पर जो जो ये बता रहा है, जैसे कि कई बार ये बोलता है कि वीडियो रिकॉर्ड करके भेज दो आप अपना सेल्फी लेके, तो उससे हो जाएगा। कई बार बोलता है आईडी भेज दो आपकी, तो आईडी भेजना है। वो सारा छोटा सा प्रोसीजर है जो आप इसको आगे फॉलो कर सकते हैं। जैसे मैं भी दिखा देता हूँ। अभी बोल रहा है कि भाई आप कैसे सर्च करोगे, नए नंबर हैं तो आप उससे सर्च कर लो। जैसे मेरा अकाउंट है ये, अब इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो ये अभी डिटेल है मेरी इस पर। तो इसी तरह आप अगर वो जो जो डिटेल मांग रहा है आप उसको सबमिट कर देंगे तो आपका अकाउंट पंद्रह से बीस मिनट में आ जाएगा। लेकिन याद रहे आपको क्या क्या गलती नहीं करनी, आपको सिक्योर रहना है। क्योंकि मेरे अकाउंट में भी बहुत चीज़ें थी, facebook से लिंक है मेरे बहुत सारे ऐप जिससे मेरी अर्निंग होती थी, तो मैं आपको दिखाता हूँ क्या क्या सेटिंग हमेशा आपको ऑन करके रखनी है। सबसे पहले अपने अगर ब्राउज़र मोबाइल में चलाते हैं तो बहुत अच्छी बात है। उसके बाद सेटिंग में जाएंगे, ठीक है, नीचे स्क्रॉल करेंगे सेटिंग, इसमें जाएंगे, प्राइवेसी में चले जाएंगे। पहला नंबर तो प्राइवेसी में, प्राइवेसी या तो सेटिंग में चले जाएंगे आप, पहला काम ये कर लें। यहाँ पे पर्सनल इन्फॉर्मेशन, याद रहे आपको वही इन्फॉर्मेशन, वही नाम, वही सब कुछ वही डालना है जो आपके डॉक्यूमेंट्स में है, कहीं पे भी मिसमैच नहीं, वही डेट ऑफ बर्थ, ये सारी चीज़ें आप एक बार चेक कर लें, नाम, कॉन्टैक्ट इन्फो, ठीक है, ये सारी चीज़ें आप डाल दें। एक आता है आइडेंटिटी कन्फर्मेशन का, तो इस पर आप ज़रूर अपनी आईडी डाल के रखें। जैसे मैंने ये सबमिट कर रखी है कि अगर कोई भी मेरा अकाउंट हैक करता है तो मैंने पहले इससे facebook को आईडी दे रखी है, तो वो मेरी आईडी से वापस रिकवर हो जाएगा, कोई बड़ा इशू नहीं है मेरे लिए। तो इस तरह से आप भी अपनी आईडी यहाँ पे आधार कार्ड या जो भी आपके ड्राइविंग लाइसेंस है आप इस पर अपलोड कर दें और कंफर्म योर आइडेंटिटी ये हमेशा ऑन रखें, क्योंकि इससे अगर आपका अकाउंट हैक होता है, कुछ भी होता है, तो कोई इशू नहीं है, आप मस्त रहिए, क्योंकि आपने facebook को दे रखी है कि भाई मैं ही हूँ, ये मेरा ही अकाउंट है, आईडी दे रखी है, तो रिकवर हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, सिक्योरिटी एंड लॉगिन, ये दूसरा स्टेप है जो आपको हमेशा ऑन रखना है। इसमें टू स्टेप जो ऑथेंटिकेशन है, फैक्टर ऑथेंटिकेशन, इसको हमेशा ऑन रखें। या तो कोई ऐप है जैसे गूगल ऐप आता है तो उसके थ्रू आप इसको कर सकते हैं। जैसे मैंने ये अलग से डाल रखा है इसमें ऑथेंटिकेटर ऐप, तो ये हर मिनट में अपना कोड चेंज करता रहेगा। तो मैं इसलिए दिखा रहा हूँ कि ये चेंज होने वाला है। तो इस ऐप से भी आप लॉगिन कर सकते हैं, ये इस पर बता दूंगा कैसे करना है। या फिर आप इस पर जो रिकवरी एसएमएस है, email है, ये लगा के रखें, आप इसको हमेशा ऑन रखें, ये सबसे ज़रूरी चीज़ है। मैंने हमेशा ऑन रहता है मेरा, ठीक है।
उसके बाद एक चीज़ और होती है कि क्या करते हैं वो आपके कॉन्टैक्ट का सेम आपका नाम लिया, आपकी फ़ोटो उठाई प्रोफाइल पर, अगर आपका प्रोफाइल लॉक नहीं है, आपके कॉन्टैक्ट डिटेल यानी आपके फ्रेंड्स पब्लिक हैं, तो वो आपके सारी डुप्लीकेट कॉपी कर लेता है, फेक अकाउंट बना लेता है। तो इस चीज़ का, और वो आपके दोस्तों को मैसेज करेगा वो, क्योंकि वो सोचेंगे कि भी आप ही हो। तो इस चीज़ से बचने के लिए आप क्या करेंगे कि प्राइवेसी वाले कॉलम में जाएंगे। एक मिनट मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ा नीचे प्राइवेसी, इसमें अपने प्रोफाइल पे क्लिक किया, उसके बाद में आएंगे प्राइवेसी कॉलम पे। ये कोई इश्यू है आया है अभी तो प्राइ एक मिनट मैं तब तक और दिखा देता हूँ। प्रोफाइल लॉकिंग पे आप इसको लॉक करके रखें आप अपने प्रोफाइल को कि आपकी कोई भी फ़ोटो चोरी ना कर पाएगा, ठीक है। दूसरा, किस किस को ब्लॉक है, नोटिफिकेशन सेटिंग हमेशा टेक्स्ट मैसेज ये ऑन रखें। तो ये सारी सेटिंग आप करके रखें। प्राइवेसी में जो आपके फ्रेंड हैं उनके आप लिस्ट पब्लिक ना रख के प्राइवेट रखें। अभी चल नहीं रहा, नहीं दिखा देता मैं आपको क्या इश्यू है, पता नहीं, आई थिंक रिकवर हुआ है तो इसकी वजह से कोई इश्यू है। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने अकाउंट को हैकिंग होने से बचा सकते हैं। अब मेरे पास ये हैक हो गया तो उसके बाद मैंने इनसे बात की और मेरा पंद्रह से बीस मिनट में ही मेरे पास ये मेल आ गया। मैंने जैसे लॉक कर दिया सिक्योर अकाउंट का, इसमें हर मेल में था कि भी आप ही करोगे। जैसे मैंने देखा, देखो रीसेट किया तो मैंने तो आपको सबसे पहले क्या करना है, जैसे आपके पास मेल आती है तो ये सिक्योर योर अकाउंट, इस पर क्लिक करना है आपको। सबसे पहला काम यही करना है। उसके बाद आगे को आ, आपको facebook हैकिंग वो सारा रिकवर करने का करना है प्रोसेस। सबसे पहले अपने प्रोफाइल को लॉक करेंगे ताकि ज़्यादा चेंजेस वो ना कर पाए, ठीक है। उसके बाद देखो मेरे पास जैसे ये ये हुआ था तो मेरे पास facebook की तरफ से ये ये मैसेज आया था। facebook वालों ने मेरे को ये मेल भेजा था, जैसे मैंने उनको आईडी सबमिट की, thanks for confirming your identity to get you back on Facebook, we need your reset your password. तो अब ये रीसेट का password का आ गया, आप इस पर रीसेट कर सकते थे अपने अकाउंट के password. तो इस तरह से दोस्तों आप अपने अकाउंट को रीसेट कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।